हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम स्वतंत्र भारत में जनसंख्या के विभिन्न घटकों के विषय में एक एक करके जानेंगे। जैसे कि स्वतंत्र भारत यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के सैंतालीस के बाद भारत की जनसंख्या की गणना कब हुई, अभी तक कितनी बार गणना हो चुकी है और भारत की जनसंख्या में प्रत्येक गणना में कितनी जनसंख्या थी, वर्तमान में कितनी है, वृद्धि दर कितनी रही, घनत्व कितना रहा सभी जनगणनाओं में और लिंगानुपात कितना रहा सभी जनगणनाओं में, साक्षरता दर कितनी रही सभी जनगणनाओं में, नगरीकरण कितना रहा सभी जनगणनाओं में। तो बारी बारी से इस वीडियो में सारा कुछ हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारा देश, जैसा कि आप सबको पता है, पंद्रह अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में स्वतंत्र भारत की प्रथम जनगणना संपन्न हुई थी। तब से लेकर यानी दो हज़ार ग्यारह तक सात बार, ये क्वेश्चन नोट करने वाला है, सात बार जनगणना हो चुकी है। आइए जनसंख्या के विभिन्न घटकों के बारे में देखें किस प्रकार से परिवर्तन हुए हैं। तो आज़ादी के बाद पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई, दूसरी इकसठ में हुई, तीसरी इकहत्तर में हुई, चौथी इक्यासी में हुई, पांचवी इक्यानवे में हुई, छठी दो हज़ार एक में हुई और सातवीं दो हज़ार ग्यारह में हुई। तो उन्नीस सौ इक्यावन में भारत की जो जनगणना जनसंख्या थी, कुल जनसंख्या, वो थी छत्तीस दशमलव एक जीरो करोड़। उन्नीस सौ इकसठ में यह बढ़कर तैंतालीस दशमलव नौ दो करोड़ हो गई। उन्नीस सौ इकहत्तर में बढ़कर चौवन दशमलव आठ एक हो गई। उन्नीस सौ इक्यासी में बढ़कर अड़सठ दशमलव तीन तीन हो गई। उन्नीस सौ इक्यानवे में बढ़कर चौरासी दशमलव छः चार हो गई। दो हज़ार एक में बढ़कर एक सौ दो दशमलव आठ सात हो गई और दो हज़ार ग्यारह में एक सौ इक्कीस दशमलव जीरो दो करोड़ हो गई। अब प्रत्येक वर्षों में जनसंख्या वृद्धि दर प्रतिशत में देख लेते हैं, प्रत्येक दशकों में। तो उन्नीस सौ इक्यानवे की जब गणना हुई थी तो वहाँ दशकीय वृद्धि दर थी तेरह दशमलव तीन एक, फिर इकसठ में इक्कीस दशमलव छः चार, फिर इकहत्तर में चौबीस दशमलव आठ चार, फिर इक्यासी में चौबीस दशमलव छः छः, फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में तेईस दशमलव आठ सात, फिर दो हज़ार एक में इक्कीस दशमलव पाँच चार, फिर दो हज़ार ग्यारह में सत्रह दशमलव छः चार छः आठ। तो इस प्रकार से अगर हम देखें आज़ादी के बाद जो जनगणनाएं हुई हैं उनमें सर्वाधिक वृद्धि दर वह उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना में जो है दर्ज की गई चौबीस दशमलव आठ चार। और आज़ादी के बाद सबसे कम वृद्धि दर, जाहिर सी बात है, प्रथम जनगणना में यानी उन्नीस सौ इक्यावन में रही तेरह दशमलव तीन एक। अब आइए बात करते हैं इन्हीं सातों जनगणनाओं में जो हमारी जनसंख्या घनत्व था वो देख लेते हैं। इक्यावन में घनत्व रहा 117 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में था, इकसठ में 142 हुआ, इकहत्तर में 177 हुआ, इक्यासी में दो सौ सोलह हुआ, इक्यानवे में दो सौ चौहत्तर हुआ, 2001 में 324 हुआ और वर्तमान की जो लेटेस्ट जनगणना 2011 की है उसमें तीन सौ बयासी हुआ। तो निरंतर ये बढ़ता ही चला गया। उसके बाद लिंगानुपात देख लेते हैं, सेक्स रेशियो इक्यावन में 946 था, फिर घट गया, इकसठ में 941 हो गया, फिर घट गया 930 हो गया इकहत्तर में, फिर बढ़ा 934 हुआ इक्यासी में, फिर घटा इक्यानवे में 927 हुआ, 2001 में बढ़ के 933 हुआ और फिर ये बढ़ा 2011 में 943 हुआ। तो जो सेक्स रेशियो है वो उन्नीस सौ इक्यावन में 946 था और 2011 में 943 हुआ। इक्यावन के बाद इकहत्तर में घटा, इकहत्तर इकहत्तर तक घटा, फिर इक्यासी में बढ़ा, फिर इक्यानवे में घट गया और फिर 2001 में बढ़ा और फिर 2011 में भी बढ़ा। साक्षरता देखते हैं। साक्षरता इक्यावन में अट्ठारह दशमलव तीन तीन परसेंट थी, इकसठ में अट्ठाईस दशमलव तीन जीरो परसेंट हो गई, इकहत्तर में चौंतीस दशमलव चार पाँच हो गई, इक्यासी में तैंतालीस दशमलव पाँच सात हो गई, इक्यानवे में बावन दशमलव दो एक हो गई, फिर 2001 में चौंसठ दशमलव आठ चार आठ तीन हो गई, फिर ग्यारह में बहत्तर दशमलव नौ आठ हो गई। नगरीकरण भी लगातार बढ़ता ही रहा। नगरीकरण सत इक्यावन में सत्रह दशमलव तीन जीरो था, फिर उसके बाद बढ़ा, इकसठ में अट्ठारह हो गया, इकहत्तर में उन्नीस दशमलव नौ दो जीरो हो गया, इक्यासी में तेईस दशमलव तीन जीरो हो गया, इक्यानवे में पच्चीस दशमलव सात जीरो हो गया, उसके बाद दो हज़ार एक में सत्ताईस दशमलव आठ जीरो हो गया, उसके बाद दो हज़ार ग्यारह में इकतीस दशमलव एक चार हो गया। तो ये था संपूर्ण जानकारी।